सो Hellooooooo Everyone, आज की इस वीडियो में करने वाला हूँ 100 days survive sky block lucky block में। अब ये क्या होता है मैं तुम्हें बताता हूँ। इसके अंदर क्या होगा कि मुझे स्काई ब्लॉक पे छोड़ दिया जाएगा, जो एक छोटा सा चंक होएगा, चंकी कहेंगे वैसे इसे, तो इस पर मुझे छोड़ दिया जाएगा। उसके बाद मुझे इधर 100 डेज सर्वाइव करने होंगे और मुझे रोज एक lucky block मिलेगा, जिसमें से मुझे मिलेगा लक्की सामान और कभी कभी अनलक्की सामान। तो आज मैं यही करने वाला हूँ, आज मैं 100 डेज सर्वाइव करूंगा और ये मेरा पहला 100 डेज सर्वाइवल है, तो कोई कुछ बोलेगा नहीं। और इसके अंदर मेरे गोल्स क्या होंगे ये मैं तुम्हें नहीं बताऊंगा, नहीं तो तुम स्किप कर दोगे, इसलिए गोल्स तुम्हें देखने पड़ेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। तो पहला दिन जब स्टार्ट होता है तो मैं क्या करता हूँ तुम्हें पता है, मैं जो डर्ट होती है इसको कलेक्ट करता हूँ और फिर अपना जो बेस है उसे थोड़ा सा बड़ा करता हूँ, क्योंकि डर्ट बहुत ज़रूरी है। और फिर मैं इसके अंदर से यहाँ पर जो चेस्ट है उसके अंदर से सामान निकाल लेता हूँ जो मेरे को मिला था। उसके बाद इस चेस्ट को मैं तोड़ के और नीचे रख देता हूँ। उसके बाद मैं ये जो पेड़ है इसको तोड़ता हूँ, तो मैं क्राफ्टिंग टेबल बना लेता हूँ। उसके बाद में जो मेरे पास स्टिंग होती है जो मुझे इस डब्बे में से मिली होती है, बक्से में से, उसके बाद उस स्टिंग से मैं बना लेता हूँ वुल, और फिर उस वुल से मैं बना लेता हूँ अपना प्यारा बेड, क्योंकि सोना बहुत ज़रूरी है गाइस। कुछ करो मत करो पर ज़िंदगी भर सो ज़रूर, इसलिए मैं सोने के लिए बेड बना लेता हूँ। और उसके बाद मेरा ज़्यादातर काम ख़त्म हो जाता है। अगर बेड बन गया तो मतलब गेम ख़त्म आधा वहीं पे। तो सैपलिंग इतने गिर नहीं रही होती, तो फिर मैं सोचता हूँ एक इन्फिनाइट सोर्स बनाने का वाटर का, क्योंकि पानी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर वैसे इसके अंदर पानी पीने के लिए ज़रूरी नहीं है बट ज़रूरी है, तो मैं पानी का इन्फिनाइट सोर्स बना लेता हूँ। और सैपलिंग गिर नहीं रही होती तो फिर मैं सोचता हूँ कि सो जाऊँ, क्योंकि रात हो गई होती है और सोना बहुत ज़रूरी है जैसा कि मैंने बोला था, तो इसलिए मैं सो जाता हूँ। और जैसे ही मैं सुबह उठता हूँ तो मैं देखता हूँ दो सैपलिंग मेरी आंखों के सामने नीचे गिर जाती हैं, और फिर मैं जल्दी से उन सैपलिंग्स को उठाता हूँ और फिर मैं लकड़ी बनाता हूँ और उससे बना लेता हूँ अपने लिए एक एक्स। और फिर एक्स बनाने के बाद मैं अपनी एक्स को याद करता हूँ, मतलब मैं ऐसा कुछ नहीं करता। उसके बाद मैं इन्फिनाइट वाटर सोर्स को इधर उधर फैला देता हूँ और सोचता हूँ कि एक कॉबल स्टोन जनरेटर बना ली जाए, क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, इसलिए मैं कॉबल स्टोन जनरेटर बना लेता हूँ। तो मैं अपना lucky block भी खोलता हूँ, जिसके अंदर से मेरे को मिलती है मेरी प्यारी सी चेस्ट, जिसके अंदर होता है दो गोल्डन एन्चांटेड एप्पल और एक गोल्डन एप्पल, बीट रूट सीड और सड़ा हुआ मीट, और अब आगे तुम देख लो खुद, मैं नहीं बता रहा। तो ये सब कुछ मेरे को मिल जाता है। उसके बाद मैं लग जाता हूँ काम पे अपना कॉबल स्टोन जनरेटर बनाने के। उसके बाद मैं कॉबल स्टोन जनरेटर बना देता हूँ, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि हमें अभी अपना प्लेटफॉर्म जो है ना वो पूरा बड़ा करना और इसको मतलब इस एरिया को इतना बड़ा बना देना कि इधर हम पूरा एक गांव बसा दें। कोशिश तो यही रहेगी मेरी।
तो इसलिए मैं कॉबल स्टोन जनरेटर बना के तैयार करता हूँ और उसके बाद मैं कॉबल स्टोन को तोड़ने लगता हूँ। मजदूरी तो करनी पड़ेगी अब, तो थोड़ी सी मैं मजदूरी करता हूँ। और मजदूरी करते करते कब रात हो जाती है पता ही नहीं चलता। फिर मैं सूरज की तरफ प्यार से देखता हूँ और मैं कहता हूँ बाय बाय सूरज, और फिर मैं सोने के लिए चला जाता हूँ क्योंकि रात हो गई थी और मेरा स्टोन एज भी पूरा हो चुका था, वैसे मैं बता दूँ। <laughs> तब मैं जब अगले दिन उठता हूँ तो मैं क्या देखता हूँ तुम्हें पता है? कुछ भी नहीं, कुछ नया नहीं था, ना मेरे पेड़ बड़े हुए थे ना कुछ। पर हाँ, अगले दिन का डब्बा खोलना तो बनता था। पर उससे पहले मैं क्या करता हूँ, अपने कॉबल स्टोन से मैं स्लैब्स बना लेता हूँ क्योंकि वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अभी हमें अपना प्लेटफॉर्म भी बड़ा करना है और सब जगह फैलाना है इस प्लेटफॉर्म को, ताकि हम गांव बसा सकें। तो फिर मैं सबसे पहले अपना प्लेटफॉर्म बड़ा करता हूँ, जो कि बिल्कुल भी देखने लायक नहीं है। तो मैंने अपना प्लेटफॉर्म बड़ा कर लिया था। उसके बाद मैं सोचता हूँ कि अपना सेकंड lucky block खोल लूँ, और फिर मैं lucky block खोलने जाता हूँ, जिसके अंदर से मेरे को मिलता है एक बहुत ही ज़्यादा मैजिकल थिंग, जो कि होती है, क्या मिलता है भूल गया, मेरे को मिलती है एंडर आइज, जो इस वर्ल्ड में किसी काम की हो सकती है शायद आगे। तो मैं इनको उठाता हूँ और जल्दी से अपने बक्से में रख देता हूँ, क्योंकि ये करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है गाइस। बक्से में एंडर आई रखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। ये करने के बाद मेरे जो पेड़ बड़े हो चुके होते हैं उनको मैं तोड़ लेता हूँ, और उसके बाद उन पेड़ों को तोड़ के मैं एक सैपलिंग लेता हूँ। उसके बाद उस सैपलिंग को भी लगा देता हूँ। हाँ, मैंने वैसे शुरू के कुछ दिनों में यही करा है। उसके बाद इससे एक दूर जो ब्लॉक था मैं उधर चला जाता हूँ, वहाँ से सामान उठा के लाता हूँ, जिधर से मुझे ये थोड़ा बहुत सामान मिलता है, जिधर शुगर केन होती है और अलग अलग टाइप के ट्रीज़ की सैपलिंग्स होती हैं, और होती है उसके अंदर, और उसके अंदर वीट की सीड्स एंड लेमन एंड जो ऑब्सीडियन होता है वो होता है। तो ये सब कुछ मेरे को मिलता है वहाँ से। उसके बाद मैं सीड्स को उगा देता हूँ और उसके बाद अगला दिन बीत जाता है, और फिर मुझे अगले दिन का ब्लॉक मिलता है जिसके अंदर से मुझे मिलती है लैपिस लज़ुली। हाँ, इसको ऐसे बुलाते हैं, तो इसका नाम लैपिस लज़ुली है, और इससे हम एन्चांटेड सामान बना सकते हैं। और तो मुझे कुछ पता नहीं है। और उसके बाद मैं कुछ नहीं करता हूँ, उसके बाद मैं बस आराम से बैठ जाता हूँ और फिर बस रात होने का इंतज़ार करता हूँ। उसके बाद मैंने अपना प्लेटफॉर्म बड़ा करा था क्योंकि मुझे एक एक्सपी फार्म बनाना था, क्योंकि एक्सपी फार्म बनाएंगे तो हमें बहुत कुछ मिल जाएगा, जैसे कि आलू और जैसे कि गाजर और ज़ॉम्बी विलेजर भी मिल सकता है अगर हम लक्की रहे तो। तो वो इसके लिए मैंने ये प्लेटफॉर्म बनाया और मेरा अगला दिन बीतता है। तो मैं यहाँ पर जाके सबसे पहले अपने lucky block से खोल के स्टार्टिंग करता हूँ और मुझे मिलते हैं बहुत सारे अंडे, एक मुर्गी और 20 डायमंड, जो देख के मैं इतना खुश होता हूँ कि मैं अपनी खुशी क्या ही बताऊँ। मैं अपना लैपटॉप फोड़ देता हूँ।
<laughs> और अभी मैं पड़ोसी का लैपटॉप चुरा के लाऊं, उस पर मैं एडिटिंग कर रहा हूँ। <laughs> तो मेरे को ये डायमंड मिल जाते हैं। उसके बाद मैं इधर उधर नाचता हूँ, ऐसे हाथ फैलाता हूँ और फिर मैं इनको जाके शांति से रख देता हूँ, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि गिर जाए किसी भी तरीके से, सिर्फ इसलिए। और फिर अगले दिन मैं ज़्यादा कुछ नहीं करता, मेरे जो पेड़ बड़े हो रहे थे उसके अंदर मैं पेड़ उगाता हूँ और पेड़ों को काटता हूँ और मजदूरी करता हूँ। बट ये चिकन को मैं अपने पास कैसे लाऊँ मुझे समझ नहीं आ रहा था, तो इसलिए मैं इस चिकन को यहीं छोड़ देता हूँ और यहीं पर पड़ा रहता है ये। और मुझे ऐसे सैपलिंग मिलती रहती है और मैं लकड़ियाँ बनाता रहता हूँ क्योंकि मैं पगला जाता हूँ। अब मुझे क्या करना था, मुझे बहुत सारी वो चाहिए थे स्टोन्स, क्योंकि मुझे अभी एक्सपी फार्म, तो मैं अपने बहुत सारे कॉबल स्टोन इकट्ठे करता हूँ और फिर मैं एक्सपी फार्म बनाने लगता हूँ। और ये एक्सपी फार्म जब मैंने बनाया तो उसकी वीडियो है, देख लो मैं कितनी बार गिरा था और खुश हो जाओ मेरे को गिरता देख के। अब थोड़े टाइम बाद मेरा एक्सपी फार्म बनकर तैयार हो जाता है और इसके अंदर मॉब्स भी ऐसे आ रहे होते हैं जैसे कि मैंने वहाँ पर पार्टी रखी है और बहुत सारे मॉब्स आ जाते हैं जिनको मैं पेल पेल के पेल पेल पे पेल पेल के मतलब <laughs> एक्सपी इकट्ठी कर लेता हूँ। और ये एकदम मस्त मज़े में काम कर रहा होता है। उसके बाद मैं कुछ स्केलेटन्स को मार के उनसे बोन लेता हूँ और फिर उनसे बोन मील बना के अपनी जो खेती होती है उसको बढ़ाता हूँ, क्योंकि खेती बढ़ाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसके बाद मैं अपनी खेती काटता हूँ और जितनी खेती से मेरे को वो मिले थे जो सीड रहते हैं उनको दोबारा से उगा देता हूँ भर के, और फिर दोबारा से उनको भी बोन मील दे देता हूँ, क्योंकि मुझे खेती करनी थी बहुत सारी, बस इसलिए। <laughs> तो थोड़ी सी खेती करने के बाद मैं क्या करता हूँ, मैं जाता हूँ अपना lucky block खोलने, और lucky block में मेरे को निकलती है बहुत सारी हेबल निकलती है 8 कुछ, तो उससे मैं क्या करता हूँ जल्दी से बना लेता हूँ वीट, जो मतलब ब्रेड होती है वो बनाने की कोशिश करता हूँ। बट फिर मुझे पता लगता है मुझे पहले वीट बनाना होगा, तो फिर मैं जल्दी से पहले वीट बनाता हूँ, उसके बाद ब्रेड बनाता हूँ, और फिर मेरे पास खाने को हो जाती है ब्रेड बहुत सारी। तो ऐसे ही ज़िंदगी कट जाती है बस। उसके बाद मेरा हंगर बार बहुत ज़्यादा डाउन होता है जैसे कि तुम देख रहे हो, तो फिर मैं जल्दी से वीट खाता हूँ और अपनी भूख को मिटाता हूँ जो कि मेरे ऊपर बहुत ही ज़्यादा हावी हो रही थी। और जब मैं अपने एक्सपी फार्म को खोद रहा होता था तभी मेरे को एक आलू भी मिल जाता, तो मैं उस आलू को भी उगा देता हूँ ताकि मेरे पास आलू भी हो जाए। तो अब मेरे पास आलू भी था, वीट भी था खाने के लिए, और ब्रेड भी थी, और लकड़ी भी थी, और सब कुछ था लगभग लगभग। उसके बाद आलू उगाने के बाद रात हो जाती है, तो फिर मैं सो जाता हूँ। और सोने के बाद मैं सुबह जल्दी से जाता हूँ अपना एक और lucky block खोलने। पर उससे पहले मैं चेक करता हूँ क्या मेरा सारा सामान मेरे पास है, और अगर होता है तो उसे जल्दी से चेस्ट में रख देता हूँ, क्योंकि इस lucky block में से कब बम आ जाए किसी को नहीं पता। इसलिए फिर मैं जल्दी से उसके अंदर जाता हूँ और इसे खोलता हूँ, और इसके अंदर से मेरे को मिलता है कुछ नहीं। पहले मुझे लगता है, फिर एक चेस्ट आ जाती है मेरे सामने, फिर उस चेस्ट में मैं देखता हूँ तो उसके अंदर थी बहुत सारे कागज़ और मोर पंख। मतलब वो मोर पंख नहीं थे, वो चिकन के पंख थे, बट स्टिल तो मेरे को ये सब कुछ मिल जाता है, मैं इस सबको लेके जाता हूँ और अपनी चेस्ट में रख देता हूँ। और कुछ अभी इंटरेस्टिंग मिल नहीं रहा था इस डायमंड के बाद, तो जो भी है। और फिर उस दिन मैं कुछ ज़्यादा करता नहीं हूँ, तो इसलिए मैं उस दिन कुछ नहीं करता और ऐसे ही करके अगला दिन आ जाता है, जिसके बाद मैं अगले दिन तो जैसे मैं अपना lucky block खोलता हूँ, पहले तो मेरे सामने कुछ नहीं आता, पर अचानक से फिर TNT आ जाता है मेरे सामने और रेड स्टोन आ जाता है, जिसको देख के मैं घबरा जाता हूँ और मैं खुद नीचे गिर जाता हूँ और वो TNT और रेड स्टोन दोनों चले जाते हैं। जिंदगी खराब। और मैं इतना डर जाता हूँ, मैं क्या बताऊँ भाई, मैं खुद ही नीचे गिर जाता हूँ। TNT को मारने की जरूरत ही नहीं है मेरे को। वाह। और मेरा जो प्लेटफॉर्म खराब हुआ वो अलग। फिर मैं अगले दिन जाता हूँ, अगले दिन अपना अगला lucky block खोलता हूँ और फिर उस lucky block में से मेरे को मिलता है एक ड्रैगन एग। मतलब मैंने अब तक ड्रैगन मारा नहीं है और मेरे को ड्रैगन एग मिल जाता है, जिसे देखकर मैं खुद हैरान हो जाता हूँ और मेरा सर चकरा जाता है। और फिर मैं कहता हूँ गेम खत्म गाइस, बाय बाय, अब हम मिलते हैं अगली वीडियो में। <laughs> नहीं, अभी 100 दिन पूरे नहीं हुए, तो इसलिए मैं इसको जाता हूँ और इसको चुपके से रख देता हूँ, क्योंकि ये ड्रैगन एग आगे किसी काम नहीं आने वाला है। बट स्टिल मेरे पास ड्रैगन एग था यार, कौन ही मना करेगा इसको। और फिर मैं मतलब इतना खुश हो जाता हूँ कि मैं उस दिन भी कुछ नहीं करता हूँ। और एक्चुअली मैं इन दिनों में कुछ करता नहीं हूँ 10 से 15 दिनों में, और मैं बस डब्बे खोलता हूँ। और जब मैं अगला डब्बा खोलता हूँ, मतलब अगला lucky block खोलता हूँ, तो उसके अंदर से मेरे को निकलता है ये पहाड़, जिस देख के मैं बहुत ज़्यादा हैरान हो जाता हूँ। और फिर मुझे इस पहाड़ को बचाना था गाइस, क्योंकि मुझे सुअर चाहिए थे ताकि मैं इनको कीचड़ खिला सकूँ, नहीं ताकि मैं इनको पाल सकूँ और बाद में इनका मीट खा सकूँ। मतलब यार वैसे कुछ ज़्यादा ही क्रूअल लग रहा है, बट स्टिल मेरे को यही करना था। तो मैं अपनी स्लैब्स उठाता हूँ और मैं चल देता हूँ इस प्लेटफॉर्म को थोड़ा बड़ा करने, क्योंकि इनके गिरने का बहुत ज़्यादा खतरा था गाइस। और मैं इस प्लेटफॉर्म को बड़ा करता हूँ इसको देखते हुए। <laughs> और 2.5 घंटे की मेहनत के बाद प्लेटफॉर्म बड़ा हो जाता है और फेंसेस भी लगा देता हूँ मैं। तो मैं जल्दी से इस के पास जाता हूँ, सुअर के पास, और इसे आलू खिलाता हूँ। बट ये मेरे पीछे ही नहीं आ रहा था, तो मेरा मत्था ख़राब हो गया था। बट स्टिल मैं इसे कुछ कर करा के अपने पीछे ले ले ही आता हूँ। और हाँ, मैं इनका वो पिरामिड भी तोड़ देता हूँ। मैं बताता हूँ, पहले तो मेरे को समझ नहीं आता एक्चुअली, ये रिकॉर्ड नहीं हो पाया, बट है ना, मैंने क्या करा था, मैंने इनके जो बीच में जो सुअर थे ना, उनको जब मैं तोड़ रहा था ना, तो जो ऊपर वाले सुअर थे वो नीचे आ जा रहे थे। तो ऐसे करके वो सुअर भी नीचे आ गए और जो वो आदमी था वो भी नीचे आ गया। तुम भी करके देखना, ऐसे हो जाता है। और मेरा एक्चुअली अगला दिन बस इन सुअरों को इकट्ठा करने में चला जाता है, तो फिर मैं अगले दिन जाके सो जाता हूँ ताकि मैं अपने अगले दिन का डब्बा खोल सकूँ। यार मैंने बस यहाँ पर डब्बे ही खोले हैं, क्या करूँ। अगले दिन जब मैं वो डब्बा खोलता हूँ तो मेरे को एक ईवल पोशन मिलता है, जिसके अंदर बहुत ही ज़्यादा शक्तिशाली चीज़ें लगी हुई थी, जैसे कि इंस्टेंट डैमेज, Instant damage, hunger, weakness, wither, पता नहीं क्या क्या लगा हुआ था, बैड लक। मतलब अगर तुमने इसको अपने पर फोड़ा तो मतलब तुम्हारी किस्मत फूट जाएगी, जिसे देख के मैं डर जाता हूँ और जल्दी से भाग के जाता हूँ और इसे छुपा के रखने का सोचता हूँ। पर फिर मैं सोचता हूँ यार, पहले मैं इसे फेंकने का सोच रहा था, फिर मैंने कहा चलो इसे रख लेता हूँ, क्या पता कभी सुसाइड करने का मन कर गया तो खुद के ऊपर ही फेंक दूंगा। <laughs> बहुत ही ज़्यादा खतरनाक। तो फिर मैं सोचता हूँ कि एक्चुअली जो मैंने वो सेकंड ब्लॉक खोला था उससे मेरे को सैंड मिली थी, तो मैं सोचता हूँ क्यों ना एक मतलब मेरे पास शुगर केन भी थी, तो मैं सोचता हूँ कि शुगर केन फार्म बना लूँ, क्योंकि मुझे चाहिए था वो, पता नहीं क्यों बट मुझे चाहिए था वो और मेरा सपना था वो करने का, तो इसलिए मैं जल्दी से शुगर केन फार्म बनाता हूँ। और शुगर केन के लिए पहले मैं सैंड इधर उधर लगाता हूँ, और इसको मतलब ऐसे लगाना पड़ता है क्योंकि इन्हें पानी चाहिए ना, तो इसलिए थोड़ा ढंग से लगाना पड़ेगा इनको, तो इसलिए मैं जल्दी से ये बना देता हूँ। और शुगर केन फार्म बनाते बनाते मेरा एक दिन बीत जाता है। फिर मैं अगले दिन जाता हूँ और सो जाता हूँ। और फिर मैं सोने के बाद सुबह उठता हूँ और फिर उबासियाँ लेता हूँ और उसके बाद जाता हूँ अपना lucky block खोलने की ट्राई करता हूँ। और जैसे ही मैं lucky block खोलता हूँ मुझे मिलती है सैडल, जिसका कुछ काम नहीं है क्योंकि मेरे पास कोई घोड़ा नहीं था। तो फिर मैं इसे रख देता हूँ जाके, क्या पता आगे कोई घोड़ा आ जाए मेरे पास, इसलिए उम्मीदें कायम है गाइस। उसके बाद मैंने जो शुगर केन फार्म में शुगर लगाई थी, मतलब जो शुगर केन फार्म में मैंने बनाया, मतलब जो शुगर केन फार्म मैंने बनाया था अच्छा सा, उसके अंदर मैं शुगर केन लगाने चला जाता हूँ। कितना ज़्यादा कन्फ्यूज़न है ना। और मेरी वो एक शुगर केन मैं लगा देता हूँ बिल्कुल एकदम टॉप पर सबसे आगे, और बाकी एरिया को मैं देखता हूँ। और उसके बाद मैं सोचता हूँ यार क्या ही है ये, जल्दी से थोड़ी सी लकड़ियाँ उठा लेता हूँ क्योंकि वो थोड़ा अजीब सा लग रहा था ना खुला खुला, इसलिए मैं सोचता हूँ कि इसको मतलब लकड़ी से थोड़ा सजा दूँ। हाँ मैं सजावट वजावट बहुत करता हूँ, इसलिए मैं इसके आजू बाजू में लगा देता हूँ लकड़ियाँ, जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छी लग रही थी दिखने में मुझे तो एटलीस्ट। उसके बाद मैं सोचता हूँ कि अपने जो शुगर केन फार्म है उसी के पास में अपना जो मतलब वीट फार्म वगैरह है वो भी बना लूँ, जो नॉर्मल फार्म है वो भी उसी के बाजू में बनाने का सोचता हूँ मैं। तो मैं अपनी जो जितनी भी मिट्टी रहती है उसको तोड़ लेता हूँ और उस मिट्टी को ले जाता हूँ इधर, और उस मिट्टी को लगा के भर के बना लेता हूँ एक अच्छा सा एक फार्म जहाँ पर मैं अपनी खेती बाड़ी भी करूँगा।
और फिर मैं बीच में थोड़ी सी जगह छोड़ता हूँ क्योंकि पानी भी देना ज़रूरी है, इसलिए मैं अपनी। और फिर ऐसा करके मेरा वीट फार्म पूरा हो जाता है। फिर वहाँ पर जितने भी मेरे पास क्रॉप्स थी उन सबको लगाता हूँ मैं। और ये पता नहीं मुर्गा वहाँ पे क्यों खड़ा हुआ था, बट वो वहीं पे खड़ा हुआ था। तो और मुझे डर लग रहा था कहीं मैंने वीट लगाई और किसी भी बीज को लगाया और ये खा के भाग गया तो, <laughs> बट स्टिल ठीक है जो भी था, तो ये वहीं खड़ा हुआ था। और जब मैं अगले दिन अगला डब्बा खोलता हूँ तो उसके अंदर मेरे को मिलती है 2 म्यूज़िक डिस्क। जो अगला lucky block खोलता हूँ उसके अंदर मुझे 2 म्यूज़िक डिस्क और जूक बॉक्स मिलता है। और फिर मैं इससे गाने चला कर सुनता हूँ, नहीं सुनता, मैं इसे रख देता हूँ क्योंकि जब मैं घर बनाऊँगा तब मैं गाने सुनूंगा गाइस, क्योंकि वो सबसे बेस्ट ऑप्शन रहेगा। और उसके बाद मैं अगला lucky block खोलता हूँ जिसके अंदर से मेरे को मिलते हैं, क्योंकि मैं एक्चुअली अगले दिन कुछ नहीं करता हूँ तो मैं अगले दिन भी lucky block ही खोलता हूँ। और फिर मेरे को उसके अंदर से बहुत सारी डाई मिलती है और मैं जल्दी से जाता हूँ, वही काम करता हूँ जो हर एक समझदार इंसान करता, अपने बेड को ब्लैक कलर का रंग देता हूँ, पता नहीं क्यों। <laughs> क्योंकि यार डाई थी तो अब इस डाई का कुछ उपयोग तो होना चाहिए ना। और फिर मैं लकड़ियाँ तोड़ के सो जाता हूँ। और फिर मैं जब अगले दिन उठता हूँ तो मैं देखता हूँ एक बहुत ही ज़्यादा विचित्र प्राणी वहाँ पे खड़ा होता है और उस प्राणी को देख के मैं अपना तीर कमान निकालता हूँ और उस पर ताबड़तोड़ हमले करता हूँ, जिसकी वजह से वो मर जाता है। और मुझे मिलता है take the aim, advancement made, aim take the aim, ये मतलब टेक the M हो जाता है। और उसके बाद मैं अपना lucky block लेके जाने की कोशिश करता हूँ, तभी मैं देखता हूँ वहाँ पे एक मकोड़ा, मतलब एक स्पाइडर भी होता है, तो मैं उसको भी पेल देता हूँ जल्दी से 2 सेकंड में। और फिर मैं बन जाता हूँ प्रो, वो तो मैं पहले से ही हूँ। और उसके बाद उसे तोड़ने के बाद मैं क्या करता हूँ, अपना जो lucky block होता है उसे खोलता हूँ, जिसके अंदर से मुझे मिलता है बहुत सारे स्कल्स, बहुत सारे ऐड। और उसके बाद मैं एक बार चेक करता हूँ सारे ऐड, और एक ऐड में मैं ज़ॉम्बी बन जाता हूँ जो कि बहुत ज़्यादा एपिक लग रहा था। <laughs> उसके बाद मैं सेकंड ऐड यूज़ करता हूँ जो था विदर ऐड, और उसके बाद मैं विदर बन जाता हूँ। उसके बाद मैं अपना, ये भी मस्त था वैसे, बट उसके बाद मैं अपना नॉर्मल ऐड लगाता हूँ तो मुझे पता लगता है भाई ये तो मैं ही हूँ। <laughs> क्या फ़ायदा मेरी शक्ल मेरे को देने का। तो मैं इनको उतार देता हूँ और इनको ले जाके रख देता हूँ एकदम खोपचे में। और फिर मैं थोड़ी सी मतलब अपने एक्सपी फार्म से कुटाई करता हूँ बहुत सारे जितने भी क्या कहते हैं उन्हें ज़ॉम्बीज़ रहते हैं उनकी, स्केलेटन्स की, और जल्दी से बोन मिल बनाता हूँ। और फिर बोन मिल से जाके अपने थोड़े खेती करनी स्टार्ट करता हूँ। और एक्चुअली मैं बस उस दिन शायद मैं खेती ही करता हूँ।
क्योंकि बस वही जमता है मेरे को खेती करना। उसके बाद मैं फैसला करता हूँ कि मैं अपना घर बनाऊंगा और उसके बाद मैं अपने घर के लिए प्लेटफॉर्म बना के रेडी कर देता हूँ। और जो मेरे को सामान चाहिए था वो उसके अंदर तो मैं बहुत टाइम से, तुम्हें पता ही है, लकड़ी घसीट ही रहा था, तो मैं लकड़ी घसीट रहा था, उस लकड़ी को भी रख देता हूँ। उसके बाद मैं जल्दी से जाता हूँ अपने फर्स्ट डे की फर्स्ट शुरुआत करने के लिए अपना lucky block खोलता हूँ, जिसके अंदर से मेरे को मिलती है बहुत ही ज़्यादा खतरनाक चीज़, जो कि होता है बॉब, जो कि मेरे को एक ही थप्पड़ में मार देता है। उसके बाद मुझे बॉब से फाइट करनी थी, इसलिए मैं जल्दी से अपने चेस्ट में से कुछ निकालने की कोशिश करता हूँ, बट मैं जल्दी से कुछ निकाल नहीं पाता और मैं पिट जाता हूँ दोबारा से। और ये बॉब यार पीछे ही नहीं छोड़ता था। एक तो इसके पास डायमंड का आर्मर था, तो मैं इसे मारूँ भी कैसा, मुझे समझ नहीं आ रहा था। मैं सोच रहा कि इसको मार के इसका डायमंड का आर्मर उठाऊंगा, बट ये मर ही नहीं रहा था। और फिर उसके बाद थोड़ा मारने के बाद, मतलब मरने के बाद एक्चुअली <laughs> मैंने नोटिस करा कि ये मेरे पीछे पीछे आ जाता। और जब मैं इसे मारने वाला था I think, तो एकदम से है ना बहुत सारे ज़ॉम्बीज आ गए। एक के हाथ में पता नहीं, एक तो हाथ में वो लेकर आ रखा था खुरपी। तो ये देखकर भाई मैं डर जाता हूँ और ये सब मेरे को तुरंत निकलते ही मार दे रहे थे। तो मैं क्या करता हूँ, जल्दी से एक्चुअली अपना दिमाग लगाता हूँ और जल्दी से एक पिकैक्स उठाता हूँ, पर उससे पहले मैं मर जाता हूँ। <laughs> तो मैं इनके चंगुल से छूटता हूँ पहले और फिर इनको अपने पीछे भगाता हूँ। और फिर मैं अपनी जो 160 वाली दिमाग की पावर थी उसका यूज़ करके मैं इधर बीच में से ब्लॉक तोड़ देता हूँ, जिसकी वजह से ये ब्लॉक में से नीचे गिर जाते हैं। और ये सब ज़ॉम्बी है ना बिल्कुल बेवकूफ़ भाई, एक दूसरे के ऊपर खड़े हो जाते हैं और मतलब नीचे गिर जाते हैं, पर मैं बच जाता हूँ यार। ये बॉब बहुत ही ज़्यादा खतरनाक था, ये जो भी था, और इसको देख के मैं थोड़ा प्रो वाली फीलिंग लेता हूँ। उसके बाद मैं अपने अगले दिन लग जाता हूँ अपना घर बना, और मैं घर की आखिरी फिनिशिंग टच पूरी कर रहा होता हूँ।
तो कुछ टाइम बाद मेरा घर बनकर तैयार हो जाता है और उस घर को देखकर मैं खुश होता हूँ, क्योंकि एक्चुअली मैं ये वाला घर बनाना चाहता था, इसलिए मुझे ये अच्छा लगा, इसलिए मैंने ये बना भी दिया। और तुम्हें कैसा लगा ये भी तुम बताना। और इसके बाद मैं एक्चुअली कुछ ज़्यादा करता नहीं हूँ, मैं सच्ची बताऊँ मैंने इसके अंदर कुछ ज़्यादा करा नहीं है और मैं एक्चुअली इसके अंदर बोर ही हो रहा था सिर्फ, पता नहीं क्यों। मैंने फर्स्ट टाइम 100 डे करी इसलिए मैं बोर हो रहा था और मैं कंटिन्यू खेल रहा था, सही बताऊँ तो ये 100 डेज बनाने के लिए, तो इसलिए। तो इसके बाद मैंने ज़्यादा कुछ नहीं करा, मैंने 2 डब्बे खोले थोड़े बहुत, और इसके टाइम के बीच में जो डब्बे खोले वो तो मैंने रिकॉर्ड ही नहीं करे हैं। तो उसके अंदर मेरे को चेस्ट प्लेट वगैरह मिली थी डायमंड की, एंड एक मेरे ये जो वेल थी ये निकल गई थी और एक कॉइन निकल गया था। इसको जब मैंने खोला तो एक के अंदर से ग्रेनेड निकले और एक के अंदर से मेरे को बीकन मिला था। और उसके बाद मैंने अपना जो पोर्टल था उसको बनाया। पोर्टल को बनाने के बाद मैंने क्या करा, पहले पोर्टल देखो मैंने कैसा बनाया। पोर्टल को बनाने के बाद मैंने एक्चुअली उसे सजाया था, तो वो ऐसा कुछ सजा था। तो जब ये पोर्टल सज गया तो उसके बाद मैंने सोचा कि चलो नैदर में चला जाऊँ। नैदर में जाने के बाद मेरे को एक्चुअली बस निराशा ही मिली <laughs> क्योंकि वहां पर कुछ था ही नहीं भाई, खाली पड़ा था सब कुछ। और वहां पर एक चेस्ट थी, उसके अंदर मतलब मेरे को रेल की पटरी वगैरह मिली थी, तो थोड़ी बहुत वो सब थी वहां पे, और एक शुगर केन मिला था। उसके अलावा मेरे को कुछ नहीं मिला वहां पे। रेड स्टोन भी था थोड़ा वहाँ, और तो वहाँ कुछ नहीं था। उसके बाद मैं वहाँ से आ जाता हूँ और उसके बाद मैं एक्चुअली बहुत ज़्यादा बोर हो जाता हूँ, तो इसलिए मैं कुछ खतरनाक चीज़ करता हूँ। वो खतरनाक चीज़ क्या है वो तुम्हें अभी देखने को मिलेगी, ठीक है। अभी मतलब अब है ना ये मतलब एंड है, इसके बाद में <laughs> मतलब ये 100 डेज खत्म हो जाएंगे मेरे। तो मैंने एक्चुअली 20 आखिरी के जो 20-30 दिन बचे थे उसके अंदर मैंने बस यही करा, मैंने बस पूरा टाइम यही बनाया। और एंड में मैंने क्या बनाया वो तुम देख लो खुद। हाँ, मैंने ये मेट्रो ट्रेन बनाई। <laughs> तो मैं इसके अंदर घूमने चलता हूँ और तुम भी मेरे साथ चलो। जैसा कि तुम देख पा रहे हो मैं अभी यहाँ से शुरू करा और मैंने मतलब बहुत ज़्यादा मेहनत से बनाई है और एक मैजिक से भी बनाई है। जो मैजिक तुम सबको पता है, उस मैजिक का कोई भी जिक्र नहीं करेगा, ठीक है। <laughs> तो मैंने ये बनाई है और अभी हम इसके ऊपर घूमने चलेंगे और देखेंगे क्या होता है। <laughs> मैंने ये वाले 100 डेज ऐसे ही बिता दिए और ये वाले 100 डेज बिल्कुल भी मतलब बोरिंग थे ये, सही बात बताऊं तो। ये स्काई ब्लॉक बहुत ही ज़्यादा बोरिंग हो जाता है, इसलिए मैं अगली बार शायद ही कभी स्काई ब्लॉक खेलूं। शायद हो सकता है खेल लूं, बट अभी तब तक के लिए तो मैं स्काई ब्लॉक नहीं खेल रहा। और मैं अब जा रहा हूँ। आज की वीडियो के लिए इतना ही, मेरे 100 डेज इतना ही थे। तुम्हें कैसा लगे तुम बताना और ये अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना अगर तुम्हें अच्छे लगे हो, सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना। और मैं अगर तुम बोलोगे, अगर इस वीडियो में 10 लाइक आते हैं तो मैं आगे और भी 100 डेज बनाऊंगा। 10 लाइक देगा वो तो 10 मैं खुद ही कर दूंगा।
तो 10 लाइक आते हैं तो मैं आगे और भी 100 डेज बनाऊंगा। तब तक के लिए मैं मिलता हूँ तुमसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए तुमसे शेयर कर दो अपने दोस्तों के साथ और सब जगह। और क्या बाय बाय बाय।